Assalamu alaikum my youtube family, सब कैसे हैं, हमीद है कि सब ठीक ठाक होंगा और बहुत खुश होंगा, आज मैं अपने बहन की घर में मौझूद हूँ, ठीक है जी, इसने नया घर बनाया है, बहुत ही माशाला हसीन बनाया है, मुझे लोग कहते हैं, हम लोग नया घर बना रहे हैं, हम हमें आइ सफाई का कीडा हैं, मेरी बहन सफाई का कीडा है, हरवक्ष कीडा कीडा है, आपको पता चल जाएक था किसी है, अचछ जी तो अब हम लोग रिकारदिंग करने लगे ते हैं, लाइट चली गई और बारिश हो रही है, जैसे अब ने गरत चमच दमक देख ली है, बादलों क अच्छा जी अब हमें ठंड लग रही हैं मौं अंदर जाते हैं चले जी हम अंदर आते हैं अपनी भेहन को कहते हैं जी चाय बना दिया अगर उसने चाय बना दी बना तो देगी वैसे अच्छी भेहन है मेरी कभी कभी गंदी हो चाती होती है चले जी अब लाइट आती है तो ठीक है जी इस साइट पर ये ऐक सीनरी लगाई हुई है ठीक है और ये बैटने के लिए एक सोफा है ये अप लोग कर किसी स्क्रिनचॉट ले सकते हैं ये प लिये सब्सक्राइर और ये प्लम ले लिए है यहां पर लेंप लगा हुआ है ठीक है और जो स्विचेस हैं ये भी दिखा देती हैं कुछ लड़किया पूशें स्विच किस तरह के आज कल चल रहे हैं इन्होंने तो इस तरह के लगाए हुए है आप लोगो ये पसंद है तो आप इस तरह के भी लगा सकते हैं ठीक है जो ये वाला दर्वाजा है किचन की आप इसकी स्क्रीन शॉट भेज दें किस तरह बनवाया हुए ये प्रॉपर पेंटर से न यहां पर पेंट करवाया हुए आप लोग इस तरह स्क्रीन शॉट ले सकते हैं यह देखे हैं ठीक है जी दरम्यान में टीवी लगा हुआ है 32 इंच का उसके बाद साइडों बे प् पेंट करवाया गया है यह नीचे दो ट्रॉज है यह दुबाया देख लें जिसका रह गया है अच्छा जी यहां पर शेंडलेर लगाया हुआ हुआ है यह च्छत का डिजाइन है थोड़ा सा मैं दूर से दिखाती हूं ताकि क्लियर नजर आ जाए यह जी च्छत का डिजा सामने की अच्छा जी कुछ इस तरह की से सोफे की सेटिंग की है ठीक है जी रॉयल ब्लू इसने सोफे रखे हैं यहां पर इसने मुड़े के दो देसी में और स्टूल्स के दो वलती में ठीक है जी यह कलर ब्रेकेश के लिए ब्राउन कलर एड करवा दिया है उसके बाद य एक लाइन्स वाला एक पैटरन एक लाइन्स वाला एक पैटरन ठीक है जी यह टेबल है यह टेबल का भी आप लोग देख लें यह नीचे से कुछ इस तरह का है ठीक है जी उसके बाद जो पर्दे हैं वो भी कंबिनेशन करवाया है सोफों के साथ रॉयल ब्लू रॉयल ब् है यह प्रॉपर पर्दे को द्राइन भी आप लोग देख सकते हैं थोड़ा मैं पीछे जाके आप लोग को दिखाती हूं ठीक है इस पर्दे को हम उठाएंगे और इसके पीछे फाउंटेन बनाया गया व्यू के लिए वो भी मैं आप लोग दिखाती हूं अच्छा जी उसक यह आप लोग इस तरह फुल देख सकते हैं यह देखें यह एंटर होते हैं टीविलाओं उच में तो बहुत ही प्यारा लगता है यह इस तरह लगा हुए इसमें आप लोग शकल तो देखनी देखनी होती है दिन में 6 दफार जब तयार होते हो तो बढ़े पड़े शीशे को बढ़े लगे होने घर में तो यह किसी महांस रखा हुए है यहां पर पैटसेल पड़ा हुआ है यह नेट है यहां पे सेम इस अई भान पर लिए। क्योंकि लाइट्स काफी लघी हुई है और यह इसके पाओं में यह थोड़ा समा से जखनी होगी है लेकिन कोई बात नहीं उसके बाद यह रेत वाला टाइमर पड़ा हुए और यहां पर इसने यह नकली है और जी वो असली है और वो डस्ट में छुपा के रखी हुए बच्चों से मुणना बच्चे इसके इंदर रखे रहते हैं कि दुबारा एक अच्छा देख लें इसके रोजेगा काले पंख्या लगाए इन्होंने ठीक जी रोयल ब्लू सोफे और रोयल ब्लू पर्दे और काले पंख्यों के साथ इन्होंने कंबिलेशन किया तो बहुत अच्छा लग रहा है अच्छा लाइट लगाई गयी है अब चलते हैं जी पर्दों हम उठाते हैं और इसके पीछे कब आपको व्यू दिखाते हैं ताकि आप लोग को आईडिया हो जाएगे पीछे फाउंटेन किस तरह का आप शार टाइप किस तरह की बनी हुई है ठीक है जी अच्छा जी तो अब हमने चिक उठा दी है ठीक है जी अब ये बहुत ही प्यारा सा है ये वीव आप लोग को नजर आ रहा है वो जी सामने मैं कड़ी है लो ये जी मैं आप लोग को पास जा कर दिखाती हूं ये देखिए ये सुबार की रोश्णी में मैं आप लोग एक दिखाता हूं ये चलें जी अब चलते हैं टीवी लाउंच की तरफ ये जी दिर्वाजा हम खोलेंगे और टीवी लाउंच की तरफ रवाना हो जाएंगे चलो जी दिर्वाजा बंद हर मेरा कद माशाला बहुत चोटा है तो मेरी बड़ी भाएंट ये दिर्वाजा खुला अब हम चलते हैं लॉबी में अच्छा जी इसको लॉबी कहते हैं इदर की लेटे बाला दो जी अच्छा जी तो अब हम यहां पर लॉबी में इंटर हो गए हैं सबसे पहले जी मैं आपको सीडियों के डिजाइन दिखा देती हूँ ये हमने छोटी सी ये इसने बास्के टाइप रखी हुई है थोड़ा सा पीछे होके मैं आप लोग को डिजाइन दिखाती हूँ माशाला थोड़ा सा इस साइट पर आती हूँ आवाज गुंज रही है कि घर माशाला काफी बढ़ा है तो यह देखें जी जो वाल पेपर से इन्होंने ती इस तरह करके वाल पेपर की प्रॉपर चोटे-चोटे सेक्शन बनाके ना वाल पेपर की डेकुरेशन कर दी है और इस तरह पूरी दिवार में रहानक आ गई है यह आप लोग कर सकते हैं जो जो घर बना रहे हैं और जो जो घर बनाने का सोचने है ठीक है जी आच्छा जी फिर हम या आते हैं यहां पर यहां पे जी इन्होंने आर्टिफिश्ट ग्रास लगा के थोड़ा से डेकुरेशन प जो के सब यूज कर सकते हैं असानी से तॉलिय शॉलिय रखा गया है यह अब अंदर से नहीं दिखा रही पीछ से मुझे वास पड़ी है साफ नहीं है यहां पर इसमें चोड़ सा रग बचा दिया है उसके बाद यह टीबल दिखाती है आपको दूरा दूर से जब ऐसी ची चीज आप लोग किसी अच्छे लकडी वाले से बना लिया जाए 50% आफ पर आपको चीज़े वह बन जाती है ठीक है पहले कोशिश करें कि आप लोग विजट करें दुकानों पर उसके बाद अगर आप पस कोई अच्छा लकडी वाला है तो आप उससे बन वाले अगर नही सेम बेट तो वह एक लाग पुचास जार का बन गया था वही बेट सेम टू सेम तो इसलिए पहले कोशिश किया करें कि अपनी लकडी वाले से बात कर लें अच्छा यहां पर इसने शीशे का डेकॉरेशन पीस लगा हुआ हुआ है यह मेरा घर्बतिया चा गर्बतिया रख हुए है उसके बाद यह डेकॉरेशन पीस है ठीक है जी एक दवारा दिखा देती हूँ यह जी विंडो है जो मैंने अंदर से दिखाई थी आपको बाहर से स्का एसन्ट दाइन है ठीक है अब यह कंप्लीट कर लेते हैं यह उपर शेंडलियर लगा हुआ है और दिवार कुछ इस तरह की देखती है उसके बाद यह एक लगी हुई है और यह बाहर का दर्वाजा है जहां से अपर हम एंटर होए है यह एक है उसके बाद यहां पे एक स्टूल रखा गया है अच्छे सबसे अच्छी बाद इसकी यह लगती है यह उन्होंने प्रॉपर बनवाया था एक बंदा बलवा दी यह आप लोग इस तरह लेख सकते हैं यह देखे उसके बाद वहां पे फुल साइज मिरर लगाया हुआ हुआ है वहां पे वाज रखा हुआ है इधर एक और यहां पे शेंडर लगा हुआ है एक फ़र दोबारा स्लो मोशल में आप लोगो दिखा देती हूं जी जिस जिसमें अपने मिया को दिखाना है अपने अब्बू को दिखाना है कि घर इस तरह का कुछ बनाना चाहते हैं तो वो स्क्रीन शॉट ले सकते हैं असानी हो अब हम चलते हैं अब हम जी यहां चलते हैं यह है सिटिंग रूम अच्छा जी अब हम यहां से एंटर होते हैं ठीक हो जी एंटर उन से पहले मैं बता दूँ कि यहां पर टाइल लगी होई है धीक है जी यहां पहरो टाइल ही है एब गोटन टाइल सही जी सब दरौशों की थीम एक जैसी रखी हैं ताके कोई miss and match ना हो सब एक जैसे लगे अच्छा जी यहां से जी हम enter होते हैं enter हो गए उसके बाद पहले यह विली दिवार देखते हैं अच्छा जिस तरह वहां पे इन्होंने wallpaper के patches लगाई हो थे यह इस तरह एक patch इदर लगाई है एक patch इदर लगाई है और patch किस तरह लगाई है थोड़ा समय करीब जा के दिखा देती हैं आप लोग को यह देखें जी इस तरह करके यह लकडी के साथ लकडी के उपर paint करके यह proper wallpaper का patch लगा दिया ठीक है उसके बाद यहां पे ऐसी लग गग गया लग भी आ है एह पर दो सचर्वाद मैं मशाओल्ला मशाओल्ला यह है। अशॉबस देखे और पर्दों के दजाइन देखें यह सेटिंग देखें इसतरह यह अब आप लोबसों की सेटिंग तोज दिखाती हूं वह देखें दोस धो साइट टेबल और दिर्म्यान वाला भड़ा टेबल जो है वो ब्राउन है और साइड वाले तीन सुफे बाइट है थोड़ा सा पीछे जाके मैं प्रॉपर आप लोगो सेटिंग दिखाती हूँ ये देखे ये देखे ठीक है जी ये कुछ इस तरह की थीम है अब मैं सुफे आप लोगो पास से दिखाती हैं थोड़े से ताकि आप लोगो क्लियर नजर आ जाए ये देखे ये जो जो सुफे इस तरह के बनवाना चाहता है स्क्रीन शॉट ले ले अपने सुफे वाला को दिखा दे ताकि वो इस तरह के बना दे बच्चों वाले घर में तो थोड़े डार कलर के ही सुफे अच्छे लगते हैं लेकिन वाइट कलर से ही ग्रेस आती है ये सुफे इस तरह के हैं ठीक है जी साइड टेबल्स वो साइड लैंप लगा हुआ है ठीक है जी उसके बाद ये वाला सुफा दोड़ा सा पीछे आती हूँ ये लेकिए उसके बाद ये टेबल इसको मैं नीचे बैठके आप लोगो दिखाती है प्रॉपर जो इस तरह का बनवाना चाहता है अब आप लोग स्प्रीन चॉट ले सकते हैं जिसने लेना है ये रग बिचाया हुआ है हाई लग जी अच्छा जी उसके बाद यहाँ पर एक इनोंने दुबारा शीशा लगा दिया है इस तरह का और यहाँ पर अगेन बॉल पेपर्स को बना के इसके अंदर भी शीशे फिट कर दिया है फ्रेम्स की तरह इस वक्त रात के दो बज़ गए और मेरी इस वक्त बस हुई पड़ी है अबाद अगर टेड़ी मेरी हो रही है जी माजरत उसके बाद ये एक है यहाँ पर इनोंने रखे हुए हैं यह जो निकालने वाले एक दो हो तीन शार निकल आता है इसके दर महमान है तो सब के आगे आगे रख सकते हैं यह जी वाज है इसके दर पॉर्ट पूरी पड़ी हुई है और यह एक वाज रखा हुआ है यह एक डेकोरेशन पीस है यह है अच्छा जी अब बारी आती है इसकी छट दिखाने की छट जी कुछ इस तरह की है स्टार्टिंग से यह पैट्रन आ रहा है उसके बाद पंखे डाग ब्राउन है ठीक है जी? सोफों के साथ दो सोफे हैं ब्राउन टेबल है दो साइट टेबल है और पंखों का कमिनेशन ब्राउन कर लिया है बाकी सारा थीम वाइट है दुमाँ इस्तमाल के अवे रोने और यह शेंडलियर है उसके बाद यह भी एक पंखा है और दर्म्यान में इस तरह की यह देखे है यह करवाया गया है पैट्रन सा क्रिएट करके उसके बाद यहाँ पे पंखा आ जाता है जहां पे पंखा आया है वो थोड़ा सा अंदर की तरह प्लास्ट्वा पैरस है उस शीज के अंदर लाइट फिट करवाई गयी है और फिर अगेन तीन सेक्शन में यह है अच्छा जी अब मैं स्लो मोशन में पीछे जाकर आप लोग को पूरा दिखाती हैं जाइं जाइं रूम सिटिंग रूम यह देखे जाएं आमना जाना इमान उठी है भागी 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 उसके साथ लेट जाएं रात के दूपजे हम बीटीवे शूट कर रहे हैं और जी मेरी काफिय उठी है और यह अगेन यह बटन है सफाई किस तरह करती होगी खुद सोचो यार कीड़ा है मेरी भेहन कीड़ा चले जी अब हम चलते हैं यह बहुत अच्छी जीद है यह तो लाजमी बनवाना ना गर आप लोग घर बनवा रहे हो ठीक है यह शेंडलियर अब हम चलते हैं यह जी बाहर का दिर्वाजा है बाहर निकल जाएंगे इस दिर्वाजी में आप पिक्चर दिखाती है आप लोग को पहले क्लियर बहुत प्यार है माशा अला है यह देख्या ठीक है अच्छा जी अब हम चलते हैं यहां पे डाइनिंग टेबल के यह डाइनिंग रोग हैं जो के सब दर्वाजों की तरह ही यह दर्वाजा बनाया हुआ है ठीक है जी यहां पे अगेन बॉल पिपर के साथ डिफरेंट बॉल पिपर के साथ इस तरह दा काविंग करती गई है यहां पे दो सीनरी लंबे रुख लगा दी हैं अगर एक लंबे रुख लगाए तो दूसरी को भी लंबे रुख लगाए अगर एक इस तरह लगा रहे है ते मैं वाज जावा दर्वाजे देंदर है ठीक है जी इदर जी कुछ इस तरह का ये शीशा है और ये नीचे टेबल है इसका ये इस तरह यहां पे डेकुरेशन पीस पड़े हुए है ये शीशा लगा हुआ है ये मेज है कितनी कुरसी है एक दो तेचार पाचे साथा नौद बता नहीं नहीं बैठी हुई है अच्छा उसके बाद देखे जी इसका थीम इस तरह है जो ये वली चेर है और वो वली चेर है वो दोनों सेम बनाए है पैटरन के साथ इस तरह का पैटरन है ठीक है और जो बाकी है वो प्लेन पैटरन के साथ है जो टेबल है वो मैं आप ल के उपर से पैटर्न दिखाती हूं यह जी कुछ इस तरह का पैटर्न है भाएं है गई तरह एक कुरसी हम यह मैंने कुर्स्या निकाल नहीं इसका तृम इस तरह गई ना कождения बाएं आ थीके जी यह जो मेन कुर्सियां दो होती है उसके यहां मोटिव बना हुए और यह नोट करें जी एक यहां मोटिव बना हुए और उसके उधर मोटिव बना हुए बाकी यह सारे जिग-जग है all around और बाकी जी यह कुर्सियां आपको जी मैं नीचे बैठी दिखाती हूँ ता कि आप लोको सही बता चल जाए, ये देख्या ठीक है अब बारी आती है तो चोटू सा लगा हुआ है वो चोटू सा लेंप लगा हुआ है उसके बाद मैं ये दिखाती हूं च्छत आपको ये पंखा है ब्राइवन, पंखा भी जोड़ सा पास से दिखा दिखते हैं यहां पे ह्गड़ी लगाई हुए है जो चले कर्सिंग हैं आप लोगोर अपना नहीं बेहन का दिखा दिया dining room उसके बाद ये है sitting room ये ऊपर जा था है ठीक है जी सारा उसके बाद ये मैंने आप को दिखा दिया lounge अब बारी आती है kitchen की kitchen का दरोजा यहां से खुलता है यहां चलते हैं